तो हेलो गेमर्स, कैसे आप सभी लोग। तो गाइस यार अभी minecraft 1.20 का ऑफिशियली वर्जन रिलीज हो चुका है। इस वर्जन के अंदर यहाँ पे काफी सारी न्यू न्यू चीज ऐड हुई है और यहाँ पे एक न्यू चीज ऐड हुई है जिसका नाम है यहाँ पे आर्मर ट्रिम्स। तो गाइस यार यहाँ पे टोटली 16 प्रकार के आर्मर ट्रिम्स को यहाँ पे minecraft ने ऐड किया है और इस वीडियो के अंदर मैं आपको बिल्कुल ईजी तरीके से बता दूंगा कि आपको सारे के सारे आर्मर ट्रिम यहाँ पे कहाँ पे मिलने वाले हैं। आपको बिल्कुल भी कोई भी कंफ्यूजन यहाँ पे नहीं होने वाली है। और हाँ गाइस, इस वीडियो को मैंने यहाँ पे चैप्टर और सेक्शंस में डिवाइड किया है जो कि आप डिस्क्रिप्शन से देख सकते हो। अगर आप कोई पर्टिकुलर armor trim ढूंढ रहे हो तो उसकी मदद से आप यहाँ पे इजीली ढूंढ सकते हो। बाकी अगर आपको सारे armor trim की इन्फॉर्मेशन चाहिए तो वीडियो को बिल्कुल यहाँ पे एंड तक देखना। और हाँ गाइस, मैंने यहाँ पे armor trim को यहाँ पे तीन कैटेगरी में डिवाइड किया है। पहला है ओवरवर्ल्ड वाला, दूसरा है हमारा नेदर वाला और तीसरा है हमारा एंड वाला। और हाँ गाइस, आपके अधिकतर से अधिकतर armor trim यहाँ पे ओवरवर्ल्ड के ही अंदर मिल जाएंगे और इसमें भी मैंने यहाँ पे सब डिवाइड किया है ओवरवर्ल्ड में आपको कौन सी पर्टिकुलर लोकेशन पे मिलने वाले हैं। तो गाइस चलो सबसे पहले हम यहाँ पे बात करते हैं ओवरवर्ल्ड वाले armor trim की। तो गाइस यार ओवरवर्ल्ड के अंदर यहाँ पे ओशियन में ही यहाँ पे आपके दो armor trim निकल के आ रहे हैं। तो पहला है आपका यहाँ पे कोस्ट armor trim, दूसरा है आपका यहाँ पे टाइड armor trim. तो गाइस यार जो कोस्ट armor trim है वो आपको इजीली शिपरैक वगैरह के अंदर मिल जाता है और मैंने आपको सबसे पहले इसलिए बताया क्योंकि शिपरैक यहाँ पे बहुत ज्यादा अमाउंट में आपको ओशियन के अंदर यहाँ पे मिल जाता है और इसको ढूंढना कोई कठिन बात भी नहीं है यहाँ पे, इसलिए मैंने आपको सबसे पहले यहाँ पे ये बताया है। तो आपको सिंपली शिपरैक वगैरह के अंदर जाना है और आपको दोनों चेस्ट वगैरह के अंदर देखना है। इस चेस्ट के अंदर तो कुछ भी नहीं मिला है, लेकिन हो सकता है दूसरी वाली चेस्ट के अंदर आपको है ना कोस्ट armor trim यहाँ पे मिल जाता है। तो ये देखो मुझे यहाँ पे दो दो कोस्ट armor trim यहाँ पे मिल चुके हैं। तो गाइस यार दूसरा आपका यहाँ पे टाइड armor trim जो कि आपको यहाँ पे ओशन मॉन्यूमेंट वगैरह के अंदर मिल जाता है। ओशन मॉन्यूमेंट के अंदर भी आपको ये गार्डियन वगैरह को मार के ही मिलेगा और गार्डियन में भी है ना गाइज, आपको गार्डियन आपको पता है कि सिर्फ कुछ ही यानी एक ओशन मॉन्यूमेंट के अंदर मुश्किल से तीन गार्डियन रहती हैं और इसका ड्रॉप करने का चांस काफी ज्यादा कम है। यानी समझ लो आप 20 गार्डियन मारोगे तब जाके आपको एक मिल सकता है। तो आप समझ सकते हो इसका ड्रॉप रेट कितना ज्यादा कम है यहाँ पे। तो चलो मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ, जैसे कि मैं इस गार्डियन को मार रहा हूँ, पता नहीं मुझे कितने चांस लगने वाले हैं यहाँ पे ड्रॉप करने पे। ये देखो मुझे तो पहले ही ट्राई में मिल गया। ओ भाई पहले ही ट्राई में मिल गया मुझे। ये देखो यहाँ पे पहले ट्राई में इसने ड्रॉप कर दिया था। अब आपकी किस्मत होगी तो आपको पहले ट्राई में मिल जाएगा, वरना फिर आपको काफी सारे ओशन मॉन्यूमेंट ढूंढ ढूंढ के इसको मार मार के इसको लेना पड़ेगा। तो गाइस अगला आता है आपका यहाँ पे डूइंस armor trim. तो गाइस यार ये वाला भी armor trim आपको अर्ली गेम में इजीली मिल सकता है क्योंकि आपको ये डेजर्ट टेम्पल के अंदर मिलता है यहाँ पे। तो डेजर्ट टेम्पल में आपको पता है नीचे इस तरीके से आप यहाँ पे जा सकते हो, बस प्रेशर प्लेट से बच के रहना। और इसमें से आपको किसी एक चेस्ट के अंदर ये लो, मुझे पहली चेस्ट के अंदर यहाँ पे डूइंस armor trim यहाँ पे मिल चुका है। आपको यहाँ पे किसी भी एक चेस्ट के अंदर यहाँ पे आपको डूइंस armor trim इजीली मिल जाएगा। फिर आता है हमारा यहाँ पे वाइल्ड armor trim. तो गाइस ये वाला armor trim आपको जंगल टेम्पल के अंदर यहाँ पे मिलने वाला है। तो इसको फाइंड करने के लिए आपको सिंपली यहाँ पे जंगल टेम्पल के अंदर यहाँ पे इस तरीके से जाना और यहाँ पे इस तरीके से कुछ ट्रैप वगैरह होता है, इससे आपको बच के यहाँ पे अंदर आना है। और कुछ यहाँ पे रेयर चांस रहता है। तो देखो इस वाली चेस्ट के अंदर मुझे नहीं मिला, करीब थर्टी थ्री परसेंट रहता है। और हाँ मैं बताना भूल गया था कि इन हर एक armor trim का फाइंड करने का एक चांस रहता है। अगर आपकी किस्मत रही तो आपको मिल जाएगा और इसको तोड़ना तो काफ़ी ज़्यादा मुश्किल रहता है। यहाँ पर भी एक चेस्ट रहती है, तो इसके अंदर ये देखो मुझे यहाँ पे दो armor trim यहाँ पे मिल चुके हैं, तो आप यहाँ से भी armor trim इजीली कलेक्ट कर सकते हो। तो गाइस नेक्स्ट armor trim है हमारा यहाँ पे आई armor trim. तो गाइस आई armor trim आपको नाम से ही समझ में आ गया होगा, ये वाला armor trim आपको Stronghold के अंदर यहाँ पे मिलने वाला है। तो ये लो गाइस मुझे यहाँ पे Stronghold की लाइब्रेरी के अंदर मिल चुका है। और ये लो गाइस मैं यहाँ पे दूसरी तरफ वाली लाइब्रेरी में भी आया था और वहां पर भी मुझे ये वाला armor trim मिल गया। यानी आपको ये लाइब्रेरी के अंदर मेरे हिसाब से हंड्रेड परसेंट चांस है आपको यहाँ पे मिलने वाला है। तो गाइस हमारे नेक्स्ट दो armor trim है वो आपके यहाँ पे पिलेजर से जुड़े हुए हैं, जिसमें से सबसे पहले सेंट्री armor trim की बात कर लेते हैं। तो गाइस ये वाला armor trim आपको इजीली प्लेजर आउटपोस्ट के अंदर यहाँ पे मिल जाएगा और आपको प्लेजर आउटपोस्ट की चेस्ट के अंदर आपको यहाँ पे दो armor trim आपको इजीली यहाँ पे मिलने वाले हैं। गाइस अब बात कर लेते हैं हमारे वैक्स armor trim की। तो गाइस ये वाला armor trim आपको यहाँ पे वुडलैंड मेंशन के अंदर मिलने वाला है। और गाइस वुडलैंड मेंशन के अंदर यहाँ पे देखो एक हिडन चेस्ट वाला रूम बना रहता है, तो मैं आपको स्पेक्टेटर मोड के अंदर यहाँ पे बता देता हूँ। तो ये देखो इस तरीके से यहाँ पे एक हिडन रूम वगैरह बना रहता है। तो इस हिडन रूम के अंदर आपको ये वाला armor trim आपको यहाँ पे मिलने वाला है। तो एक मिनट मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ। ये देखो यहाँ पे मुझे एक armor trim मिल चुका है और दूसरा वाला armor trim भी आपको मैं बता देता हूँ। ये देखो यहाँ पे दूसरा armor trim मुझे मिल चुका है। लेकिन अगर आप सर्वाइवल मोड में रहोगे तो इसको ढूंढना काफी ज्यादा मुश्किल है, इसलिए आप यहाँ पे पूरा का पूरा वुडलैंड मेंशन को ऊपर से इस तरीके से जला देना, तो आपकी जो ऊपर वाली चेस्ट है वो यहाँ पे इजीली तरीके से यहाँ पे रिवील हो जाएगी। और ये देखो गाइस यहाँ पे इजीली चेस्ट यहाँ पे रिवील हो चुकी है, तो आप यहाँ से इजीली यहाँ से armor trim वगैरह ले सकते हो। और ये देखो आपकी चेस्ट वगैरह यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं जली। तो गाइस नेक्स्ट armor trim यहाँ पे निकल के आता है यहाँ पे silence armor trim और वार्ड armor trim. तो गाइस यार इन दोनों armor trim को यहाँ पे ढूंढना काफी ज्यादा हार्ड है, क्योंकि आपको ये Ancient City के अंदर मिलने वाला है और Ancient City में तो आप लूट करना काफी ज्यादा मुश्किल है, आप जानते हो। बट ये यहाँ पे मुश्किल नहीं है कि Ancient City के अंदर मिलता है। सबसे बड़ी मुश्किल की बात यहाँ पे ये है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं यहाँ पे silence armor trim की। तो silence armor trim का यहाँ पे चांस है मिलने का सिर्फ 1.2%, यानी समझ रहे हो 1.2% चांस है हर एक चेस्ट के लिए, हर एक चेस्ट के लिए। वैसे Ancient City में काफ़ी सारी चेस्ट होती हैं तो मिलने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं, बट 1.2% काफ़ी ज़्यादा लो चांस कहलाता है। हो सकता है आपको पूरी Ancient City के अंदर यहाँ पे silence armor trim ना मिले। और सिंपल सा silence armor trim ढूंढने के लिए आपको इस तरीके से यहाँ पे चेस्ट वगैरह को खोलना है, और वो भी वार्डन से बचते हुए, और उसमें भी आपको मिल गया तो मिलेगा, नहीं मिला तो भाई साहब कुछ भी नहीं हो सकता यहाँ पे। और जो हार्ड कोर प्लेयर है वो तो तुम भूल जाओ भैया, तुमको आसानी से मिलने वाला है यहाँ पे silence armor trim. तो ये देखो गाइज मुझे यहाँ पे silence armor trim मिल चुका है, जो कि मैंने यहाँ पे क्रिएटिव से रख दिया था ताकि मैं आपको यहाँ पे बता सकूं इस तरीके से आपको मिलने वाला है। तो नेक्स्ट बात कर लेते हैं हमारे यहाँ पे वार्ड armor trim की। तो वार्ड armor trim भी आपको Ancient City के अंदर मिलने वाला है, बट इसके चांस यहाँ पे थोड़ा सा ज्यादा है, और थोड़ा सा ज्यादा से खुश मत हो जाना, सिर्फ पाँच परसेंट चांस है। यानी अगर आप बीस चेस्ट खोलोगे तब जाके किसी एक चेस्ट में आपको उम्मीद मिलेगी कि आपको यहाँ पे वार्ड armor trim मिल सकता है। और ये देखो मुझे यहाँ पे वार्ड armor trim मिल चुका है, वो भी मैंने क्रिएटिव से यहाँ पे रख दिया था। तो गाइस बात कर लेते हैं अभी हमारे यहाँ पे चार armor trim की, way finder armor trim, razor armor trim, sharper armor trim और होस्ट armor trim. तो गाइस आपको ये चारों चीज यहाँ पे एक ही जगह मिलने वाली है, बट उससे पहले मैं आपको बता दूं कि उस चीज के लिए आपको यहाँ पे एक ब्रश लगने वाला है और शवल वगैरह लगने वाली है। तो गाइस ये जो चारों चीज है ना आपको यहाँ पे एक नई जगह मिलने वाली जिसका नाम यहाँ पे ट्रेल रूइंस। तो चलो फटाफट से मैं इस स्ट्रक्चर को यहाँ पे फाइंड कर लेता हूँ। तो बेडरॉक एडिशन, जावा एडिशन, बाकी हाँ एक और चीज बता दूं, बेडरॉक एडिशन, जावा एडिशन सबके लिए यहाँ पे सेम होने वाला है यहाँ पे ये। तो मैं आपको एक बार दिखाना चाहता हूँ कि ट्रेल रूइंस एक्चुअली में यहाँ पे किस तरीके से यहाँ पे दिखता है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे थोड़ा सा ऊपर चला जाता हूँ और ये देखो गाइस इस तरीके से आपका बेसिकली ट्रेल रूइंस दिखने वाला है यहाँ पे। ये देखो यहाँ पे कुछ आपको यहाँ पे किसी टेराकोटा टाइप के ब्लॉक लगे होंगे और यहाँ पे कुछ ग्रेवल वगैरह लगी होगी। अगर आपको ऐसे कहीं भी इस तरीके का कुछ स्ट्रक्चर मिलता है जहाँ पे टेराकोटा और ग्रेवल वगैरह इस तरीके से लगा रहे तो समझ लो ये ट्रेल रूइंस वाला स्ट्रक्चर है। तो इसके लिए सिंपली देखो आपको इस तरीके से ब्रश वगैरह मारना रहता है, एक सस्पिशियस ग्रेवल रहती है। ये देखो मुझे पहली सस्पिशियस ग्रेवल मिल चुकी है यहाँ पे, तो इस पे इस तरीके से मैं ब्रश मारूंगा, ये देखो मुझे यहाँ पे पोट्री वगैरह मिल चुकी है। तो जो भी सस्पिशियस ग्रेवल वगैरह रहती है वो आपको अलग ही यहाँ पे समझ में आ जाएगी। तो चलो सबसे पहले तो मैं यहाँ से इन वाली ग्रेवल्स को हटा लेता हूँ क्योंकि ये यहाँ पे सस्पिशियस ग्रेवल वगैरह नहीं है। और यहाँ पे I think ये वाली थोड़ा सा सस्पिशियस लग रही है, बट नहीं है क्योंकि मैं न्यू हूँ ना तो मुझे भी ढूंढना थोड़ा सा मुश्किल है यहाँ पे। तो आपको इस तरीके से यहाँ पे खोदते खोदते यहाँ पे नीचे जाना है और यहाँ पे सस्पिशियस ग्रेवल वगैरह ढूंढना है और आपको उसमें से 8.3% चांस है कि आपको यहाँ पे ये वाला armor trim यहाँ पे मिल जाए, यानी चारों में से कोई सा भी armor trim आपको मिल सकता है। और हाँ गाइस मैं थोड़ा बहुत आपको यहाँ पे डिफरेंस बता दूँ तो ये रहा आपका सस्पिशियस ग्रेवल और ये रहा आपका नॉर्मल ग्रेवल। तो सस्पिशियस ग्रेवल इस तरीके से देखो यहाँ पे थोड़ा अजीब सा खुदा हुआ दिखता है और इसके अंदर से आपको इजीली सामान वगैरह मिल जाता है और नॉर्मल ग्रेवल में आपका कुछ भी नहीं रहता ये देखो। तो गाइस अभी हमारे ओवरवर्ल्ड वाले armor trim यहाँ पे खत्म हो चुके हैं। तो चलो बात करते हैं अभी हमारे नेदर वाले armor trim की। तो गाइस नेदर के अंदर बेसिकली यहाँ पे दो armor trim होने वाले हैं, एक है स्नाउट armor trim और दूसरा है हमारा रिब armor trim और तीसरा आपका नेदरराइट अपग्रेड जो कि आपको अभी डायमंड आर्मर से नेदरराइट आर्मर में अपग्रेड करने के लिए यूज होने वाला है। बिना इसके आप यहाँ पे डायमंड से नेदरराइट आर्मर में अपग्रेड नहीं कर सकते अभी। तो गाइस सबसे पहले बात कर लेते हैं हमारे रिब armor trim की जो कि आपको यहाँ पे नेदर फोर्ट्रेस के अंदर मिलने वाला है। और इस armor trim को ढूंढना काफी ज्यादा मुश्किल है क्योंकि ये बेसिकली आपको नेदर फोर्ट्रेस के अंदर मिलेगा और नेदर फोर्ट्रेस के अंदर आप जानते हो आपको विदर स्केलेटन और यहाँ पे ब्लेज वगैरह से बचना पड़ता है। और उसके बाद भी इतना सब करने के बाद भी आपको सिर्फ 6.7% पर चेस्ट आपको चांस मिलेगा ये armor trim को ढूंढना। तो ये देखो मुश्किल ही है, यानी काफी ज्यादा मुश्किल है। अगर आपको ये वाला armor trim यहाँ पे मिल जाए आपको काफी ज्यादा यहाँ पे एक्सप्लोर करना पड़ेगा तभी जाके आपको ये वाला armor trim यहाँ पे मिलने वाला है।
और ये लो, मैंने यहाँ पे क्रिएटिव से रख के आपको बता दिया था कि इस तरीके से आपको यहाँ पे armor trim मिलने वाला है किसी चेस्ट के अंदर यहाँ पे। तो गाइस जो हमारा नेक्स्ट armor trim है वो है हमारा स्नाउट armor trim, जो कि आपको यहाँ पे बेस्टियन रेमिनेंट के अंदर यहाँ पे मिलने वाला है। और इसका चांस यहाँ पे सिर्फ 8.3% पर चेस्ट है। और इसको ढूंढना इसलिए यहाँ पे हार्ड है क्योंकि यहाँ पे काफी सारे पिगलिन्स वगैरह घूमते रहते हैं और अगर आपने चेस्ट वगैरह खोली तो वो आपको सीधा यहाँ पे उड़ा देते हैं। और यहाँ पे एक और बंदे घूमते हैं जो कि यहाँ पे पिगलिन ब्रूट, जो कि भाई यहाँ पे 24/7 यहाँ पे चेस्ट की यहाँ पे सुरक्षा करते रहते हैं। तो आपको इनसे लड़के इनको मार के ही आप यहाँ पे चेस्ट को लूट सकते हो। तो गाइस जब आप यहाँ पे चेस्ट वगैरह खोलोगे तो आपको इस तरीके से यहाँ पे स्नाउट armor trim यहाँ पे दिखने वाला है। ये भी मैंने यहाँ पे क्रिएटिव से रखा था। तो नेक्स्ट बात कर लेते हैं हमारे नेदरराइट टेम्पलेट के बारे में। ये आपका कोई armor trim वगैरह नहीं है, बस आपका डायमंड आर्मर से नेदरराइट आर्मर अपग्रेड करने के लिए यूजफुल होने वाला है। तो आपको ये बेसिकली यहाँ पे हर एक चेस्ट के अंदर इजीली यहाँ पे मिल जाता है, लगभग बहुत ज्यादा ईजी है इनको ढूंढना यहाँ पे। बेस्टियन डायमंड एंड के अंदर ही सिर्फ आपको यहाँ पे मिलने वाला है। तो गाइस यहाँ पे हमारे नेदर वाले armor trim खत्म होते हैं। अब बात करते हैं हमारे लास्ट, वो है यहाँ पे हमारे एंड वाले armor trim की। तो गाइस एंड वाले armor trim में सिर्फ यहाँ पे एक ही armor trim है जो कि है आपका स्पायर armor trim. तो गाइस इस वाले आई ट्रिम के लिए आपको देखो यहाँ पे एंडर ड्रैगन को मार के आपको यहाँ पे End City के अंदर यहाँ पे जाना पड़ेगा। तो गाइस End City जाने के बाद आपको ये एंड वाला यहाँ पे स्ट्रक्चर फाइंड करना और इस स्ट्रक्चर के अंदर ही आपको ये लास्ट वाला ट्रिम यहाँ पे मिलने वाला है। तो इसके लिए आपको काफी ज्यादा पापड़ बेलने पड़ेंगे क्योंकि यहाँ पे सिर्फ 7% चांस है कि आपको ये वाला ट्रिम यहाँ पे मिलने वाला है। वो भी हर एक चेस्ट के ऊपर डिपेंड करता है, यहाँ पे स्ट्रक्चर के ऊपर डिपेंड नहीं करता है यहाँ पे, तो टेंशन मत लो। तो देखो गाइस उस वाले स्ट्रक्चर के अंदर यहाँ पे मुझे एक भी चेस्ट नहीं मिली। कई कई बार क्या होता है कि ये वाला स्ट्रक्चर यहाँ पे काफी ज्यादा बड़ा होता है तो उसके अंदर भी आपको यहाँ पे चेस्ट वगैरह मिल जाती है, बट मुझे यहाँ पे नहीं मिली। तो आप यहाँ पे आके भी एक बार चेक कर लेना, हो सकता है आपको यहाँ पे भी armor trim वगैरह मिल सकता है। तो देखो मुझे तो यहाँ पे नहीं मिला। तो ऑलराइट यार गाइस, ये वाला armor trim आपको इस टाइप वाले स्ट्रक्चर में मिलने वाला है, जहाँ पे देखो इस वाली End City में देखो इस तरीके से ऊपर से यहाँ पे खुला हुआ रहता है, क्योंकि इस वाले स्ट्रक्चर में ही देखो इस तरफ ऊपर इस तरीके से चेस्ट वगैरह रहती है, बाकी किसी भी स्ट्रक्चर में आपको इस तरीके से ऊपर तरफ चेस्ट वगैरह नहीं मिलेंगी। तो इनमें से किसी एक चेस्ट के अंदर है ना आपको यहाँ पे इस तरीके से armor trim वगैरह देखने को मिल सकता है। ये भी मैंने क्रिएटिव से रख दिया था आपको बताने के लिए, क्योंकि इसका चांस काफी ज्यादा कम है और आपको इस टाइप वाली End City को ढूंढना पड़ेगा तभी आपको ये वाला armor trim यहाँ पे मिलने वाला है। तो सोचो ऊपर से रेयर है और ऊपर से सिर्फ इस टाइप वाले स्ट्रक्चर में बस मिलने वाला है, तो इसको ढूंढना यहाँ पे कितना ज्यादा मुश्किल होने वाला है। तो गाइस यही थी इन armor trim वगैरह की इन्फॉर्मेशन। मैंने आपको बता दी कि सारे के सारे armor trim आपको कहाँ पे मिलने वाले हैं, बट अभी मैं आपको बताने वाला हूँ कि किस तरीके से आप इन armor trim वगैरह को यहाँ पे डुप्लीकेट या इनको दोबारा से क्राफ्ट वगैरह कर सकते हो। अभी आप लोगों में से काफी सारे लोग बोलोगे कि यार इसको क्राफ्ट करने की क्या जरूरत है, इसको डुप्लीकेट वगैरह करने की जरूरत ही क्या है यहाँ पे। तो देखो यार गाइस, इनमें से कुछ armor trim आप जानते हो कितना ज्यादा मुश्किल है यहाँ पे ढूंढना, जैसे कि silence armor trim जिसके चांस सिर्फ 1.2% पर चेस्ट है और ये आपको सिर्फ Ancient City में मिलता है, यानी इसको लाना जान जोखिम पे रख के लाने के बराबर है। तो ऐसे में अगर आप इसको डुप्लीकेट वगैरह कर सकते हो तो कितना ज्यादा यूजफुल होगा ये आपके लिए। तो चलो मैं आपको यहाँ पे कुछ armor trim की यहाँ पे रेसिपी वगैरह बता देता हूँ। जैसे कि सपोज आपका ये silence armor trim है जिसको ढूंढना काफी ज्यादा मुश्किल है, बट हाँ गाइस ध्यान रखना आपको हर एक armor trim को डुप्लीकेट करने में यहाँ पे सेवन डायमंड यूज होने वाले, इसलिए आपको बहुत सारे डायमंड की यहाँ पे जरूरत पड़ने वाली है। और हाँ, एक armor trim को बनाने के लिए कम से कम आपको एक armor trim वो वाला होना चाहिए। और यहाँ पे कबल डिपस्लेट जो कि ढूंढना काफी ज्यादा ईजी है, वो तो आपको कहीं भी मिल जाएगा यहाँ पे। और ये लो आपका ये वाला armor trim बन के यहाँ पे रेडी है। और इसी तरीके से ये लो वाइल्ड वाला armor trim, जिसके लिए आपको मौसी कबल स्टोन चाहिए जो कि आपको जंगल पिरामिड में इजीली मिल जाएगा। और ये देखो सेंटिमेंट्री armor trim, यानी आप इस तरीके से यहाँ पे इनको डुप्लीकेट वगैरह कर सकते हो। इन सबकी यहाँ पे रेसिपी आपको यहाँ पे मिल जाएगी आपको लिस्ट में। और हाँ गाइस सेम आपके नेदरराइट अपग्रेड वाले टेम्पलेट को भी आप इस तरीके से डुप्लीकेट वगैरह कर सकते हो, ताकि आपको बार बार इसको ढूंढने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो गाइस यार मेरे हिसाब से ये वाला अपडेट यहाँ पे काफी अच्छा था, क्योंकि यहाँ पे कोई भी जल्दी से नेदरराइट के टूल्स वगैरह बना लेता था, आइटम वगैरह बना लेता था, बट अब इनको अपग्रेड करना थोड़ा सा यहाँ पे मुश्किल हो जाएगा। अब मैं आपको बताता हूँ आप किस तरीके से इन armor trim को अपने आर्मर के ऊपर यूज कर सकते हो। तो गाइस इन armor trim को अपने आर्मर पे यूज करने के लिए पहली बात तो आपको armor trim होना चाहिए और इन दस में से आपके पास कोई एक आइटम होना चाहिए। ये देखो मैंने यहाँ पे लगा के भी रखे हैं, या तो आपके पास नेदरराइट होना चाहिए या आयरन होना चाहिए, copper, gold, diamond, cord, amethyst shard, redstone, lapis और आपका एमरल्ड। और इसमें मुझे खुशी इस बात की कम से कम कॉपर का कुछ तो यूज हुआ अभी। तो गाइस देखो इनको आर्मर पे लगाने के लिए आपको कोई सा भी एक यहाँ पे armor trim ले लेना है और उसके बाद सपोज इनमें से कोई एक भी आइटम ले लेना है, कोई सा भी, ठीक है। तो सपोज मैं यहाँ से कॉपर ले लेता हूँ और बस आपको इन दोनों चीज की जरूरत है और कोई सा भी एक आर्मर, ठीक है। तो सपोज अभी मैं इसको आयरन के आर्मर पे लगा के देखता हूँ, कोई से भी आर्मर पे यहाँ पे लगा सकते हो, यहाँ पे नहीं सॉरी स्मिथिंग टेबल में यूज होने वाला है ये। तो देखो यहाँ पे मुझे इस तरीके से आर्मर को रखना है, यहाँ पे मुझे इस तरीके से एक स्मिथिंग टेम्पलेट को रखना है और फिर यहाँ पे मुझे इस तरीके से कॉपर या जो भी आपका सामान है उसको यहाँ पे लगा देना है। दस में से सिर्फ एक चीज यूज होगा और ये लो आपका यहाँ पे इस तरीके से टेक्सचर वगैरह लग गया है। ये देखो दिखने में कितना ज्यादा कूल सा लग रहा है यहाँ पे ये। और हाँ गाइज ये चीज आपके लेदर के आर्मर पे तक वर्क कर जाती है। ये देखो मैंने लेदर के आर्मर में तक इसको लगा के देख चुका है, ऐसा लग रहा है जैसे मेरी कोई नई सी स्किन बन गई यहाँ पे ये। और हाँ गाइज जिस तरीके से आप है ना कॉम्बिनेशन कर करके सपोज लेदर का पैंट पहन लिया, इस पे कुछ डिफरेंट टेम्पलेट लगा है, ऊपर डायमंड की चेस्ट प्लेट पहन ली, इस तरीके से आप यहाँ पे बिलियंस ऑफ कॉम्बिनेशन के आर्मर बना सकते हो। सोचो कितना ज्यादा कूल अपडेट लाया है minecraft ने यहाँ पे। और हाँ गाइस लेदर का आर्मर तो छोड़ो, आप यहाँ पे टर्टल शेल वाला जो हेलमेट है ना उस पे भी आप इस तरीके से इसको यहाँ पे लगा सकते हो। और टर्टल शेल में भी ये काफी ज्यादा कूल सा दिख रहा है। ये देखो मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखो कितना ज्यादा बढ़िया लग रहा है यहाँ पे आर्मर मेरा। और हाँ गाइस सेम अभी देखो आपको डायमंड की स्वॉर्ड को अगर नेदरराइट में कन्वर्ट करना है ना तो अभी इस तरीके से यहाँ पे कन्वर्ट होने वाली है, यानी आपको एक स्मिथिंग टेम्पलेट यहाँ पे लगने वाला है। और हाँ गाइस सपोज़ आपके यहाँ पे डायमंड के आर्मर में टेक्सचर वगैरह लगा है और आप चाहो इसको नेदरराइट में भी देखो इस तरीके से यहाँ पे कन्वर्ट कर सकते हो और आपका टेक्सचर भी यहाँ पे लगा रहेगा। ये देखो कितना कूल और अमेजिंग सा लग रहा है यहाँ पे ये। तो ठीक है गाइज़ यही थे आज की वीडियो के लिए। होप आपको ये वाली वीडियो पसंद आई होगी और आपको सारे टेम्पलेट के बारे में पूरी की पूरी इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी। अगर आपको मिल गई तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना।